Hello all the students of class 8, hope you all are doing good. So today I came here to teach you the second part of your first chapter, which is the best Christmas present in the world. तो आज हम पढ़ेंगे आपके बुक का सेकंड पार्ट जो कि है the best Christmas present in the world. जैसा कि हमने पढ़ा था फर्स्ट पार्ट में कि किस तरीके से ऑथर को वो एक डेस्क मिलती है जिसके अंदर बहुत सारे लेटर्स होते हैं और वो लेटर किसने लिखे थे, इस स्टोरी के कैरेक्टर जिम मैकपर्सन ने अपनी वाइफ कोनी मैकपर्सन को। तो वो लेटर में लिखते क्या है, चलिए देखते हैं। डियरेस्ट कोनी, वो अपनी वाइफ को कह रहे हैं, I write you in a much happier frame of mind. मैं तुम्हें बहुत खुशी के साथ ये लेटर लिख रहा हूँ क्योंकि something wonderful had just happen, क्योंकि बहुत ही वंडरफुल, बहुत ही अच्छा सा कुछ मेरे साथ हुआ है और मुझे तुम्हें इसके बारे में बताना है। We were all standing to in our trenches yesterday. Trenches जो होता है वो जब बहुत ही लंबा और डीप एक ऐसा बोलते हैं ना कि सुरंग टाइप का, या फिर आप ये कह लो कि ऐसे गड्ढे जैसा खोद करके और वहाँ पे जहाँ पे शोल्डर्स लोग, सिपाही लोग छिपते हैं, तो सब लोग वहाँ पे थे अपने ट्रेंचेस पे और क्रिसमस की सुबह थी। It was a crisp and a quiet all about it, as beautiful as a morning I have ever seen. इतनी सुंदर सुबह थी कि मैंने कभी भी ऐसी सुबह नहीं देखी थी। बहुत ही ठंडी, जम मतलब ऐसे फ्रोस्टी सी, जैसा लग रहा था कि क्रिसमस मॉर्निंग को ऐसा ही होना चाहिए। I should like to be able to tell you uh, that we began it, but the truth I ashamed to say is that Fritz began it. तो वो कहता है कि uh, मैं तुम्हें बताना चाह रहा था कि कुछ ऐसी अच्छी चीज़ें हमारे साथ हुई थी, बहुत ही ऐसी अच्छी चीज़ें, लेकिन मुझे थोड़ा सा बुरा इसलिए लग रहा है कि वो शुरुआत मैंने नहीं बल्कि फ्रिट्स ने। फ्रिट्स जो है वो जर्मन शोल्डर को बोलते हैं, जर्मनी के जो शोल्डर होते हैं उनको नॉर्मली हम फ्रिट्स के नाम से जानते हैं। तो वो कहते हैं कि कुछ अच्छा, बहुत ही अच्छा हुआ था, लेकिन आ, जो है शर्मनाकपुर मैंने उस चीज़ की शुरुआत नहीं की थी बल्कि दूसरी तरफ से इस चीज़ की शुरुआत हुई थी। First someone saw a white flag waving from the trenches opposite. तो पहले किसी ने तो देखा कि अपोजिट साइड से जिससे हम लड़ने गए थे वहाँ से सफ़ेद झंडा। अब सफ़ेद झंडा क्यों दिखाया जाता है वो तो आपको बेहतर पता होगा, शांति के लिए। शांति का प्रतीक होता है सफ़ेद झंडा। तो सफ़ेद झंडा जब वहाँ से दिखाया जा रहा था और वहाँ से कोई एक इंसान था जो कि चीख रहा था और उसके पीछे पीछे और भी लोग चीख रहे थे, happy Christmas Tommy, happy Christmas. तो टॉमी जो है वो क्या है, टॉमी जो है वो जिस तरीके से फ्रिट्स जर्मन शोल्डर को बोलते हैं वैसे ही हम ब्रिटिश शोल्डर यानी इंग्लिश जो है ब्रिटेन के जो शोल्डर्स होते हैं उनको हम जो है टॉमी के नाम से जानते हैं। तो फ्रिट्स वाले यानी कि जो जर्मन शोल्डर्स थे वो हैप्पी क्रिसमस मेरी क्रिसमस बोल रहे थे किनको, अपने सामने अपोजिट इंग्लैंड वालों को।
और वो कहते हैं कि आ, मतलब वहाँ से कोई चिल्ला करके कहता है सेम टू you मतलब कि वो इतना सोच ही रहे थे कि कुछ बुरा होगा या कुछ ऐसा होने वाला है। उतने में ही जो है कोई ज़ोर से चिल्ला करके सेम टू you कह देता है हमारी तरफ से भी। But then suddenly one of them up there in his grey great coat and waving a white flag don't shout lad someone shouted and no one did. They uh, then there another Fritz up to prepared and another kept your head down. I told man it's a trick but it wasn't. तो होता क्या है कि जिम मैक पर्सन जो थे वहाँ के लीडर थे और उनको बिलीव नहीं हो रहा था कि जर्मनी की तरफ से कुछ ऐसा जो है कुछ ऐसा हुआ है या वो कुछ ऐसा शांति चाहते हैं कि ऐसा कुछ करे। लेकिन फिर भी जो है वो जो जिम थे वो कहते हैं कि ये इनकी कोई चाल होगी, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है कि उनकी कोई ऐसी कोई चाल होती नहीं है। तो होता क्या है कि वहाँ पे जिम मैकपर्सन कहते हैं कि ये ज़रूर उनकी कोई ट्रिक होगी, ये कोई वो ऐसा ट्रिक खेल रहे हैं, लेकिन ऐसा कोई ट्रिक होता नहीं है। One of the German was waving a bottle above his head. तो यहाँ पे एक ही कोई उनमें के एक शोल्डर थे जो कि अपने हेड पे यानी कि अपने सर के ऊपर जो है वो एक बॉटल लेकर के जो है वो सेलिब्रेट कर रहे थे, क्रिसमस मना रहे थे और वो उनको भी कहते हैं happy Christmas, it's a Christmas day, खुशी का दिन है, हम लोग साथ में मिलते हैं और क्रिसमस सेलिब्रेट कहते हैं। वो बताते हैं कि उनके पास जो है सॉसेज हैं, उनके पास जो है वो स्नैपस हैं, यानी कि सॉसेज एंड स्नैपस का मतलब होता है ये ड्रिंक मील हो गया, या फिर आप ये कह सकते हो कि जो मांस होता है उसको हम सॉसेज के रूप में कह सकते हैं, और जर्मन ड्रिंक जो कि ग्रेन्स के बने होते हैं उनको जो है वो हम शनैप्स के नाम से जानते हैं। तो इसी तरीके से बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो उनके पास थी सेलिब्रेट करने के लिए, और फिर कुछ ही टाइम में जो है हमारे शोल्डर्स उनके शोल्डर्स के साथ जा कर के मिलते हैं, हम लोग आपस में बहुत जो है घुलते मिलते हैं, और साथ में जो है वो उधर के लोग कहते हैं कि come on boys what are you waiting for, हम किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, कोई रुकता नहीं है, कोई ऑफिसर नहीं, कोई जूनियर सीनियर नहीं, सब लोग मिल कर के आपस में सेलिब्रेट करते हैं और क्रिसमस अच्छे से मनाते हैं। पता ही नहीं चल रहा था कि कौन खाकी कोट में है, कौन ग्रे कोट में है। और वो जो वॉर होने वाला था, जो युद्ध होने वाला था, वो बहुत ही शांति में कन्वर्ट हो जाता है। आप इमेजिन कर सकती हो कोनी, वो अपनी बीवी को कहते हैं कि तुम मेरी फीलिंग को इमेजिन कर सकती हो। जब मैंने जो है वो जिम अपने बारे में बताते हैं कि जब मैंने जर्मन ऑफिसर की आंखों में देखा जिन्होंने मुझे जो है वो अप्रोच किया, यानी कि अपनी तरफ से एक कदम बढ़ाया और उन्होंने कहा मेरा नाम हैंस वुल्फ है, तुमसे मिलके बहुत अच्छा लगा। और वो कहते हैं मैं डसलडॉर्फ से हूँ और मैं भी जो है पहले वहाँ ऑर्केस्ट्रा में सेलो बजाता था। तो सेलो एक तरीके का जो है वो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होता है, वॉलन आप जिसको कह सकते हो, वॉलन की तरह ही होता है। तो वो कहते हैं कि मेरा नाम हैंस वुल्फ है, मैं भी जो है हूँ डसलडॉर्फ से हूँ और मैं पहले वहाँ पे क्या मन ये बजाता था, वहाँ पे सेलो बजाता था ऑर्केस्ट्रा में, और वो उनको हैप्पी क्रिसमस कहते हैं। तो इधर से भी जिम कहते हैं कैप्टन जिम मैकपर्सन, वो रिप्लाई देते हैं और कहते हैं कि आपको भी क्रिसमस की बहुत बहुत बधाई। डोरेस्ट में मैं भी एक स्कूल में टीचर था वेस्ट इंग्लैंड में। वो कहता ओ अच्छा डोरेस्ट में मैं जानता हूँ, मैं उस प्लेस को बहुत अच्छे से जानता हूँ। और मैंने जो है आ, साथ में साथ वहाँ पे वो लोग आपस में रम भी शेयर कर रहे थे। रम जो है ड्रिंक होता है और साथ के साथ जो है वो सॉसेज भी आपस में शेयर कर रहे थे और वो काफ़ी बातें कर रहे थे। वो बताते हैं अपनी बीवी को, कोनी को, कि तुम समझ नहीं सकते कि हमने कितनी सारी बातें की, वो बहुत अच्छी इंग्लिश बोल लेते हैं। और उन्होंने मुझे बताया भी कि वो डोरेस्ट को जानते भी हैं, डोरेस्ट जगह जो है वो जानते भी हैं और उन्होंने इंग्लैंड से ही जो है वो अपनी स्कूलिंग की है और वो इंग्लिश बुक ही पढ़ते थे। और थॉमस हार्डी जो है वो उनके फेवरेट राइटर थे, जिनकी फेवरेट जो बुक है far from the madding crowd, वो उनकी फेवरेट बुक है। यानी कि इतनी सारी बातें उनके बीच होती है कि वो आपस में एक दूसरे के बारे में भी जानते हैं। जिम बताते हैं कि उनकी एक बीवी और एक छोटा सा बच्चा है जो कि सिर्फ छः महीने का है। और फिर जो है आपस में हम बातें करते हैं, ड्रिंक करते हैं, खाते हैं। Hans Wolf and I shared what was left of your wonderful Christmas cake Connie. वो uh, बोल, बोलते हैं कि बहुत ही सुंदर सा एक क्रिसमस, वंडरफुल सा क्रिसमस केक था जो कि हम आपस में शेयर करते हैं। और साथ में वो बताते हैं he thought that marzipan was the best he had ever taste. वो बोलते हैं कि जो मैजरीपैन है वो मैंने, मैजरीपैन एक तरीके का ना आप कह सकते हो केक ही होता है, क्योंकि ये भी केक की सामग्री यूँ से ही मिलके बना होता है, लाइक शुगर, एग, आलमंड, इन सब चीज़ों से मिल मिल के बना होता है। तो वो बोलते हैं कि मैंने ऐसा मतलब इससे ज़्यादा अच्छा चीज़ कभी कुछ नहीं खाया होगा और हम लोग इस बात पे एग्री करते हैं, हालांकि हम लोग दुश्मन हैं, we are enemy, but still हम इस तरीके से क्रिसमस पार्टी सेलिब्रेट करते हैं। Then someone, वो कहते हैं तभी कोई पता नहीं कौन एक फुटबॉल लेके आता है और फिर वहाँ पे जो है वो फुटबॉल लेकर के आने के बाद वो कहते हैं कि चलो फिर हम एक गेम खेलते हैं। इंग्लैंड के जो जवान हैं और जर्मनी के जो जवान हैं उनके बीच में एक मैच होगा और फिर जो है वो हम आ, इस मैच पे डिसाइड करेंगे कि कौन जीता कौन हारा। Hans Wolf and I looked on a church, clapping out hand and stamping our feet to kept out the cold as much as anything. फिर अच्छे से वो लोग एकदम पूरा पैर वैर एकदम थोड़ी सी शरीर में गर्मी लाते हैं because ठंड का टाइम था। और फिर जो है वहाँ पे जिम मैकपर्सन स्माइल करके कहते हैं, he said after a while I think this is how we should resolve this war, कि मैं ऐसे ही जो है हम इस वॉर को, हम इस युद्ध को रिजॉल्व करना चाहिए एक फुटबॉल मैच से। इस फुटबॉल मैच में कोई मरेगा नहीं, नो चिल्ड्रन are orphaned, कोई बच्चे अनाथ नहीं होंगे, नो वाइफ्स बिकम विडोज, किसी की बीवी विधवा नहीं होगी, तो वहाँ पे ही जिम कहते हैं कि बिल्कुल सही है, लेकिन मैं क्रिकेट खेलना पसंद करूँगा। Then we Tommies could be sure of winning, probably we laughed at that. वो कहते हैं कि अगर मैं क्रिकेट खेलता तो ज़रूर हम जीत जाते। और फिर जो है हम गेम खेलते हैं। सैड टू से वो बताते हैं कोनी को कि बताते हुए तो थोड़ा दुख हो रहा है, लेकिन वो लोग जीत गए थे two goals to one. Two one से वो लोग जीत गए थे। लेकिन वो इतने जेनरस थे, इतने हम्बल थे हैंस वुल्फ कि वो कहते हैं कि भले हम लोग जीते हैं लेकिन मेरा जो गोल था वो तुमसे कम था, यानी कि तुमने जो गोल किया वो ज़्यादा वाइड, ज़्यादा अच्छा था और वो जो है फेयर नहीं है कि हम जीते, तो तुम मेरे लिए तो तुम भी जीते हो। The time came and all too soon when the game was finished, और एक समय आता है जब वो गेम ख़त्म हो जाता है। And the schnapps and the rums and the sauces had long since run out, और इतने में ही अब खाना पीना सब कुछ ओवर हो गया था। लोग आ, जो है वो आपस में एक दूसरे को सी ऑफ कर रहे थे और फिर वो बोलते हैं कि वो अपनी फैमिली से वापस दोबारा मिल सकते हैं बिकॉज़ किसी की डेथ नहीं हुई थी, कोई लड़ाई नहीं हुई थी, कोई झगड़ा नहीं हुआ था। फिर वो कहते हैं कि मैं सच में ये दिल से चाहता हूँ कि शायद हर सिपाही यही चाहता हो कि वो सही सलामत घर लौटे। हैंस वुल्फ कहते हैं कि आप अपना ध्यान रखिएगा और मैं इसको कभी नहीं भूल सकता और ना ही इस मोमेंट को। वो सल्यूट करते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। I felt he turn to wave just once and then became one of the hundred of grey coat man drifting back toward their trenches. फिर वो उनके साथ साथ जो है बाकी के जितने भी ग्रे कोट पहने हुए जो सिपाही थे, जवान थे, वो वापस अपने ट्रेंचेस में चले जाते हैं। और फिर उस नाइट को जो है कुछ लोग जो है कैरोल बजा रहे थे, कुछ लोग जो है वो बहुत ही सुंदर सुंदर गाने गा रहे थे। It was still night silent night, बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा अच्छी रात बीती, अच्छा दिन बीता। और फिर जो है यहाँ से मतलब वो लोग गाने गा रहे थे तो यहाँ से हम ताल दे रहे थे, यहाँ से हम आ, कुछ कुछ ऐसी आवाज़ें निकाल रहे थे जिससे कि सुन के काफ़ी अच्छा लग रहा था और बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा मंजर था। A time I will treasure as long as I live. मैं इस मोमेंट को खजाने की तरह जो है वो रखूँगा जब तक कि मैं ज़िंदा हूँ। तो ये जो है आपका फर्स्ट चैप्टर का सेकंड पार्ट है जिसमें कि लेटर पे जो भी लिखते हैं जिम मैकफर्सन अपनी बीवी कोनी को, वो बयां कर रहे हैं इस लेटर के थ्रू। अब इसका जो थर्ड पार्ट है कि वो लेटर कैसे कोनी को मिलता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then stay safe, stay home, thank you.